इस बार हमें लंबे समय के बाद मिलने का मोका मिला है इस बीच बिश्व, कोविड महमारी और अन्य कई कठीन चुनोतियों से गुजरा है इन चुनोतियों का प्रभाव ग्लोबल साउथ के देशों पर सबसे अधीत पड़ा है भारतिय विचारधारा में संपुन अभीश्व को परिवार के तरह देखा गया है बसुधैव कुटुम कम इस मूल मंत्र हमारी प्रेणा है इस साल चल रही हमारी G20 प्रेशिदेंसी की थीम भी बसुधैव कुटुम कम के उस सिध्धान के प्रकाश में बन अर्थ, बन फैमिली, बन फ्यूचर वो भी इसी विचारधारा पर आधारित है इस वर जन्वरी में हमने वोईस अप साउथ, ग्लोबल साउथ वोईस अप ग्लोबल साउथ समीट का अविजन किया आपके प्रतिनित्यों ने इसमें भाग लिया अपने विचार साजा किये और इसके लिए मैं आपका अभिनादन करता हूँ भारत ग्लोबल साउथ की चिन्ताओं उनकी अपेक्षाओं और उनकी अकांख्षाओं को जी ट्वेंटी के जरिये विश्व के समक्ष पहुँचाना अपना दाईत्व मानता है एक्चलंसीज फूड सिकूरिटी को प्राथ्विक्त देते हुए हमने नूट्रेशन को और वातावन सवरक्षन को भी ध्यान में रखा है वर्ष प्रेंटी ट्वेंटी थ्री को यूएन ने अंतर राष्टिये मिलेट वर्ष गोशित किया है भारत ने इस सूपर फूड को स्री अन्न का दर्जा दिया है इनकी खेती में कम पानी लगता है और उनमें नूट्रेशन भी अधीक है मेरा विश्वाथ है कि मिलेट आपके देशों में भी सस्टेनेबल फूड सिक्यूरिटी सूनिस्चित करने में बड़ा योगदान दे सकते हैं एक्सलेंसीज भारत आपके प्रात्विक्ताओं का सम्मान करता है आपका डेवलोप्मेंट पार्टनर होने पर गर्व महसुस करता है मानविय सहायता हो या फिर आपका विकास भारत को आप भरोसे मन पार्टनर के रूप में देख सकते हैं विश्वास कर सकते हैं डिजिटल टेक्नोलोजी हो या स्पेस टेक्नोलोजी हेल स्पेक्रिटी हो या फूड स्पेक्रिटी क्लाइमेट चेंज हो या एनवार्मेंट प्रोटेक्शन हो हम हर तरह आपके साथ है प्रश्वास कर दो लाइक, कॉमेंट, शेर और सब्सक्राइब